ओम सिरी गनेशा नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 जुलाई बुद्वार के रासी फलक के बारे में कि इहां दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए बुद्दुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते है इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साती सात आज आपके प्रतेक कारे सरलता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाए और विचारधरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेष रहेगी आपकी आज अनेको एक्छैंपूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योज प्रसन लाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आज आपको घर परिवार और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अवी काम सफल होंगे अठके हुए कार रहे आज पूर्ण हो सकते हैं गिरहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपक कुछी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशकता है अन्यता आप फाइनेंशियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे सौंदर्य प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़ें साती साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर प्रालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ती असंभव हैं साती साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सेयम रखना पड़ेगा ऐसा ना ह कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग पानी और वाहन दुरघटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदात्मक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथी साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर में कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप अवश चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप फस सक करते हैं यात्राओं को भी आज आप तालें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता ह दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिस्ते में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकर्शन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में धनलाब और न वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचय करने का भी ब्रतन सफल हो सकता है साथ साथ आज आपको अपने वेवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शक जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है। दोस्तों बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है। दोस्तो ब्रहम भे वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे। खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा। स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मानसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें। तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं। इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें। भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्ठो को दूर करेंगे, जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं, समस्त परेशाने हो कांत करेंगे, और आपके समस्त मनों कामनाएं, भगवान श्री गनेश जी के आशिरवास से अवस्य ही प झाल